समाच चार सुन सत्र के बिय सेर गुराए उसी समय मंत्री सकलली ने पास बुलाए जामवंत हनुमंत बटे अंगद दिद मेंद सेना पतिनल नील सेंका सचीदानन्द लंका के चार दुआरे हैं कैसे उन पर चड़ना होगा उस महादुष्ट दसकंदर से किस तरह को लड़ना होगा सुग्रीव बिविक्षन हनुमंत सबने मिल एक विचार किया जो कटक बांदरी इसे ना थी उस बलको इसे चार किया ये लंका गड़े दुर्गखटिन ये दपी ये सब कभी जानते थे फिर परताब सेर गुबर के मन में कुछ बह नहीं मानते थे अब बारू बाजे बजने लगे लंका में बहरी सोर हुआ इस तरप सोर अब कभी बालों का असरों का जोर उस तरप हुआ किस गई करोरों तलवार है तन गई आजारों ही भाले कई खड़क उटे कहीं गदाच उटे कहीं चले दन सुतीरों वाले जो प्रवल पवन के चलते ही बाजलें पर उड़ जाते हैं तो ही बाजरों से डढ़कर निश्ट लंका की ओए को जाते हैं जब निश्टर रण में ऐसे भागे तब रामन को गुसा आया फिर भुला के पोरन असुरों को इस रैसे उसन से फरमाया संगरामे में निश्टर हटत है कर इतना अब सुन पाऊंगा जिन बिन बूजे उनको उसी समय तलवार से मार गिराऊंगा सुनकर रामन के बचन भरन अर्दे में जान धाय का फिर कभी कटक में है इस बट असुर बलवान अब तो मरमुक दर सूल पर बश्चों को असुर चलाने लगे तब उन सस्तों के चलने से बानर बालू अकलाने लगे पस्री में द्वार राक कपाट पर खड़े बीर अनुमान लड़ता था इंसे वहां मेगनात भलवान अनुमत ने देखा गबडा कर सब बानदर बाग ले जाते हैं वो प्रबल काहल समग गर्वत तर्ज को तो कपना दिकलाते हैं अब इस किले पे ये भी जा पहुंचे और परोते को खाड लिया गुस्सा खाकर किरकार मार अगर नाच के रत पर डाल दिया बारी पाढ़ के गिरते ही रत मेगनात का तूट गया मुचितों सारे अस्वगरे सारती कतन भी छूट गया तब मेगनात की चाती में अनुमत ने मारी लाट भी गिर गया भी कल हो प्रति पर वाई मुच्छा अधिक तभी फिर मेगनात के लिए यह कहला लंका नगरी चेहरत आया उस रत के डाल के अस्रों ने गन्नात को लंका पहुंचाया अस्रों के उपर क्रोदितों कटकटाता है किस भली फिर भाय के इससे बानर बा भाग चली भागते थे निश्रलंका को हनुमान अंगत अकते थे तब पकड़ पकड़ कर असुरों को सागण में उन्हें पटकते थे कप्यों के आदे असुर दिये जिसमें महार रावन सुनकर स्वामें करने लगा बिचार नीतिबरी बोला बतन मालवंत सिर्णाय रावन प्रव के सामने कुछने पार बसाई क्यों जहान भूज कर उन से आप नाक ही रार बढ़ाते हैं सितार बुर को दे कर के जगड़ा क्यों नहीं मिटाते हैं मालवंत के बतन सुने वाद सानलाल मंत्री को ललकार करे बोला बतन कराल ओब मुड निकल जा यहां से तू मुझको अब मुहमत दिखलाना छोड़ा सट मुट बुड़ा जान तुझे बस और किसी को बैकाना रावन के यह बतन सुने सुचिवचला गबरहाई इससे मैं कहने लगे मेग नातर साथ क्यों पिता जी मन में सोच करो कल में लड़ने को जाओंगा फोजय बाने बालों की दंबर मे मार गिराऊंगा फिर अपनी भुजाओं के बसे में बांदराम को लाऊंगा और करूं कत्ल उस लख्वन को तब तुमको मैं दिखाऊंगा इसी तरह कहता रहा वाक्त भी मिल्सार कपी बालों ने लंक पे गेरे चारों द्वार मेग नातने की उदरे करी फोज तयार सस्ट मेकर को सब्सक्रों कि उक्सिता फ gravity बुजाता यॸचल टीले कि बय तुमक को लैंगा चैसे मिल्सक्रों के लगको महें नोगा यшजाए क्रेट यारिक्त भीक पड़ ता ज़िंग legitimate बढ़ता ता धाध क्याक। युद्द का छोड़ दिया, उस मेगनात के हुदा से वीरों का उसला तोड़ दिया, लक्षमर्ण जी ने प्रभु को आये बताया, नुवाया मात, धाउं उसिर को मानने, आग्या दो रगनात, का तभी प्रगनात ने, जाओ लकन तुरंद, रक्षा पर रहे आपकी महाबली हनमन के, दिया आरसी हनबनात ने, चले लकन हरसाज, ललकारा गनात को रणभूमी में जाओ, वो दुष्टा सुर अब संमुखा, देखूं तुझ में कितना बल है, इस उनर को में देख सकता हूँ, कितना है, जोर कितना चल है, सुने बटन जब लकन के, बोला वहबलवान, इंदरजित के सामने करता है, है लक्समन होजा होश यार, तुमको बकाल बुलाता है, यह लक्समन होजा होश यार, तुमको बकाल बुलाता है, यह इंदरजित सिर्काट तेरा रणभूमी में आज सुलाता है, मेगनात के बतन सुने, वो ले लकन सको पे, छोटता हूँ, ए किया लगते ही बांदे तूट गया सार की गिर कर गब राया मर्दांग निदे की लक्समन की तो निश्चन को गुशा आया फिर बिड़े लखन और मेगनाथ दोनों ने रहना तिक पुर हुआ एक से एक जीता नजा पेंटों तक भारी धोर हुआ क्रोध विव सबह लखन ने मारे बान कराल फोज भरी सबी मारी गई असल हुआ बेहाल मेगनात मन में तभी करने लगा विचार लखन दूरी समय मुझको देगा माल कर विचार हत्यार सबह दिये जमी पर डाल भी लगाजनी सक्ति को उसने लिया निकाल मोका पा उस दुष ने किया लखन और बाल लगी सक्ति वह लखन के हुई रदय में पाल रक्त नहार उससे वही भी वश्त माम लखन विकल मई पर गिले है काा राम हा राम उनके गिरते ही दोड़ दोड़ गोदा लंका से का आने लगे रावन की पास लेजाने को लखन को उस उठाने लगे मेगना समस्कोटबली सम मिलकर जोर लगाते थे वो उठेने से साधार तब सबहार मान कर जाते थे उसे में नमान जी लखन पास गए आई देखा दसा व्याकुल है मुह से निकली हाई सोचते ते रोते खड़े जिल में अजिक मलाल प्टा लकन को गोद में चले अंजनी लाल देख ल अंदर दल में मच गया दारुना हाका सरगोद मेरेक्सलवक्षन का निज करके मुझसे मुकर साब किया भाई के गम को रो रोकर रगवर ने महाब लाप किया यह भाई लखन क्या हुआ तुझे जो इतने खमोस हुए कुछ खबर ने अपने तन किये फल में ऐसे बेहोस मेगनाद से ननने जाता हूं यह स्वामी कुछ मत फिकर करो में अभी मार कर आता हूं मुझको तो यह किन हुआ यही मेगनाद का नाम मिठाएगा यह खबर ने कुछ पल में थी पाई मुच्छित हो जाएगा इधर रो रहे भालुक पी उदर सी रगुनाद उसी समय कहने ल में स्वामी लंका में कोई रूप विज्वा दीजे फिर नात विद्य को वो लुआ करके लक्षमन की नबस दिखा दीजे जामंत के बतन सुने बंदा जरा कुछ दीर आगे आए उसी समय पौन पुत्र बलबीर बरस